क्या आप जानते हैं कि सत्तर सालों तक जिंदा रहने वाला बाज आखिर चालीस की उम्र में अपनी चोंच और नाखूनों को क्यों तोड़ लेता है? दरअसल बाज जब चालीस साल की उम्र तक पहुंचता है तब उसकी चोंच लंबी होकर मुड़ जाती है और पंजे जरूरत से ज्यादा बड़े हो जाते हैं और पंखों का वजन बढ़ने के कारण ये ठीक से उड़ भी नहीं पाते हैं। उस समय बाज के पास दो रास्ते होते हैं, या तो वो जिंदगी मौत का खेल खेलकर आगे बढ़े या फिर भूख प्यास के कारण अपनी मौत का कारण खुद बने। ऐसे में बाज पहला रास्ता अपनाता है और अपनी चोंच को पत्थरों पर रगड़ रगड़ कर तोड़ लेता है और अपने पंजों को भी तोड़ लेता है और ऐसा करते समय बाज को बहुत ही असहनीय दर्द का सामना करना पड़ता है। फिर लगभग छह महीने बाद पंजे और चोंच तो वापस से उगाते हैं, लेकिन पंख अभी भी उड़ने में साथ नहीं देते हैं। ऐसे में बाज एक और जानलेवा फैसला करता है और अपनी नई उगी चोंच से अपने सारे परों को उखेड़ देता है और फिर कुछ दिनों बाद ये नई चोंच, नए पंजे और नए परों से फिर से शिकार करने निकल पड़ता है। और चालीस की उम्र में।
मौत को छू के टक से वापस आ सकता।